तो दोस्तों आरटी एडमिशन 2023-24 रिपोर्टिंग की लास्ट डेट तक हमने रिपोर्टिंग नहीं की, तो क्या रिपोर्टिंग ऑटोमेटिक होगी या नहीं होगी, इसी बारे में इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूं। अगर आपको जानना है तो वीडियो के साथ वो आप बने रहे। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI और आप देख रहे हैं Raj school help YouTube channel. तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि इन आरटी एडमिशन की रिपोर्टिंग करने की जो लास्ट डेट थी वो 2 जून 2023 तक थी, लेकिन काफी सारे अभिभावकों की बार-बार मेरे पास शिकायत आ रही है, स्कूल साथियों की भी शिकायत आ रही है कि लास्ट डेट तक रिपोर्टिंग नहीं की, अब क्या करें, पोर्टल ऑटोमेटिक करेगा या नहीं करेगा। तो भैया इसकी जो पूरी जो प्रोसेस है आपको पीसी की स्क्रीन पर प्रैक्टिकल करके आपको दिखाता हूं कि रिपोर्टिंग होगी या नहीं होगी, इसके पीछे क्या कारण है। क्योंकि कुछ साथी हैं वो मुझ पे गुस्सा हो रखे हैं कि RAJ GURU JI आप वीडियो में फालतू बात है वो ज्यादा करते हो, वीडियो बोर होने लग जाती है हमारे लिए। कोई भी जानकारी है प्रैक्टिकल करके समझाया करो ताकि हमें समझ में आ जाए। तो लो प्रैक्टिकल करके समझा रहा हूं, अब लास्ट तक देख लेना और समझ लेना, सवाल है कमेंट कर देना। चलिए चलते हैं पीसी की स्क्रीन पर। तो दोस्तों देखिए, मैं यहाँ पे पीएसपी पोर्टल पे वो आ चुका हूं और यहाँ पर मैंने किसी एक स्टूडेंट की आईडी को ओपन कर लिया है जिसके द्वारा अभी तक भी लास्ट डेट तक है रिपोर्टिंग नहीं की है। चलिए सबसे पहले मैं इसकी जो प्राथमिकता सूची है वो आपको यहाँ पे वो दिखा देता हूं। देखिए, इस बालक या बालिका के द्वारा इस स्कूल में है वो आवेदन किया गया था और यहाँ पे देखिए इसका जो प्राथमिकता क्रमांक है वो 16 नंबर आ रखा है। अब यदि हम यहाँ पे देखिए रिपोर्टिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो अब आप यहाँ पे देखोगे, देखिए यहाँ पे स्कूल का नाम आ रखा है और यहाँ पे देखिए स्टेटस में आपको कुछ भी नजर नहीं आ रहा है। अब इसका मतलब ये है कि यहाँ पे बालक या बालिका के द्वारा रिपोर्टिंग नहीं की गई है। यदि यहाँ पे रिपोर्टिंग की जाती तो यहाँ पे देखिए गुड का मार्क है वो आ जाता है। हालांकि इस बालक के द्वारा यहाँ पे देखिए एक ही स्कूल में आवेदन है वो किया गया था, ठीक है, और देखिए इसमें है इन्होंने रिपोर्टिंग है वो नहीं की। अब यहाँ पे देखिए मैं स्कूल की बात करूं यहाँ पे, तो देखिए मैंने यहाँ पे उसी स्कूल की सेम आईडी को ओपन कर रखा है, आप यहाँ पे है वो देख सकते हैं, इस स्कूल का नाम भी आप देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जब मैं आरटी प्रवेश वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन सूची में आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। देखिए जैसे मैंने इस पे क्लिक किया तो आप यहाँ पे देखोगे, देखिए सेशन 2023-24 है और जिस बालक या बालिका का हमने यहाँ पे देखिए अभी आवेदन ओपन कर रखा था उसका नाम था यहाँ पे आप देख सकते हैं तनुश्री, ठीक है। आपके लिए मेरे द्वारा ही एक डेमो आवेदन फॉर्म है वो भरा गया था, आप यहाँ पे देख सकते हैं माता का नाम यहाँ पे डेमो लिखा हुआ है। एक बार फिर से गौर से आप देख लीजिएगा, तनुश्री है। और वापस मैं आपको यहाँ पे आईडी में दिखा देता हूँ, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं इस बालिका का नाम यहाँ पे तनुश्री है, ठीक है। तो देखिए आवेदन तो इस स्कूल में हुआ है और लॉटरी क्रमांक है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं 16 नंबर यहाँ पे आया है, ठीक है।
अब यदि अपन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात करें तो एक बार मैं वापस यहाँ पे चलता हूँ और विद्यार्थी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 2023-24 वाले ऑप्शन पे अपन क्लिक करते हैं। अब जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो आप यहाँ पे देखोगे कि उस बालिका का जो नाम है, जो तन्नुश्री था, यहाँ पर आपको कहीं पर भी देखने को है वो नहीं मिलेगा, क्योंकि उस बालिका के द्वारा या उसके पेरेंट्स के द्वारा अभी तक है वो रिपोर्टिंग है वो नहीं की गई है। आप यहाँ पे देख सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे एक और सूची मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूंगा। यहाँ पे देखिए आरटी प्रवेश, सॉरी, यहाँ पे देखिए प्राथमिकता सूची, ठीक है, इस वाले ऑप्शन पे अपने यहाँ पे क्लिक करते हैं। अब जैसे हमने यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए जिस प्रकार से क्रमांक यहाँ पे रखा है, तो बच्चे का जो क्रमांक था ये 16 नंबर था, तो यहाँ पे देखिए प्राथमिकता क्रमांक भी इसका दिखाई दे रहा है, लेकिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में इसका कोई भी जानकारी हमें यहाँ पे नहीं दिखाई दे रही है। एक बार फिर से मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये पोर्टल यहाँ पे क्लिक किया और ये देखिए क्या हो रखा है ये। चलिए यहाँ पे हमने विद्यार्थी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाले पे क्लिक किया तो आप यहाँ पे देखोगे कि उस बालिका का नाम आपको यहाँ पे वो नहीं दिखाई दे रहा है। अब इसका मतलब ये है कि इस बालिका के द्वारा यहाँ पे देखिए रिपोर्टिंग है वो नहीं की गई है। अब दोस्तों यदि अपन नियमों की यहाँ पे बात करें तो नियम भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे नियमों की जो pdf file है वो ओपन कर रखी है, सेशन 2023-24 वाली, ये पेज नंबर 8 है। एक बार मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, अन्यथा कुछ लोग यहाँ पे देखिए फिर कमेंट करेंगे। ये देखिए सेशन 2023-24 है और फिर से मैं यहाँ पेज नंबर 8 है वो यहाँ पे मैनुअली टाइप है वो कर देता हूँ, ठीक है। अब 8 नंबर में यहाँ पे देखिए पॉइंट नंबर आप चार पॉइंट एक पॉइंट एक के तीन में आप यहाँ पे देखिए 13 में, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखा है, लॉटरी प्रक्रिया के पश्चात बालक द्वारा गैर सरकारी विद्यालय में रिपोर्टिंग की जाएगी। इस प्रक्रिया में बालक द्वारा पूर्व में किए गए विद्यालय चयन के क्रम को बदला जा सकेगा। जिन बालकों द्वारा रिपोर्टिंग नहीं की जाएगी उनके द्वारा पूर्व में भरे गए चयन क्रम को ही अंतिम मान लिया जाएगा और इस प्रकार कोई भी बालक रिपोर्टिंग से वंचित नहीं रहेगा। अब इसका मतलब दोस्तों यही है कि यदि आप लास्ट डेट तक रिपोर्टिंग नहीं करते हैं तो पोर्टल है वो ऑटोमेटिक रिपोर्टिंग है वो कर देगा। अब वापस मैं यहाँ पे एक बार पोर्टल पे आता हूं तो देखिए इस बालिका के द्वारा कोई भी रिपोर्टिंग नहीं की है और ना ही यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक रिपोर्टिंग हुई है। अब ये पोर्टल का टेक्निकल इश्यू है या फिर लोगों को बुद्धू बनाने का ये एक रीजन हो सकता है, इसका तो देखिए मुझे मालूम नहीं है। लेकिन अगर अपन टाइम फ्रेम की बात करें तो आप यहाँ पे देखोगे, ये देखिए अभिभावक द्वारा ऑनलाइन रिपोर्टिंग करना, तो यहाँ पे देखिए लास्ट डेट थी वो थी 2 जून, यानी 2 जून के बाद अपन मान लेते हैं कि 3 जून को पोर्टल है वो ऑटोमेटिक है यहाँ पे रिपोर्टिंग कर देगा। लेकिन भैया इस केस के अंदर है यहाँ पे देखिए कोई भी रिपोर्टिंग है पोर्टल के द्वारा यहाँ पे नहीं की गई है। अब इसका मतलब यही है दोस्तों कि यहाँ पे फिलहाल कोई भी रिपोर्टिंग नहीं हो रही है। हालांकि इस बारे में मैंने डिपार्टमेंट से है वो बात की है, ये वीडियो बनाने से पहले मैंने उनको ये सूचित भी किया है। हालांकि आज तो देखिए ये संडे है, मैं संडे के दिन ये वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन जैसे इसके बारे में कोई अपडेट आता है तो आने वाली वीडियो के अंदर मैं आपको जरूर जानकारी है वो देने वाला हूं कि नियमों में तो ऐसा कहा गया है कि रिपोर्टिंग होनी चाहिए। हालांकि मेरे द्वारा भी आपको जानकारी दी गई थी लेकिन फिर भी देखिए बहुत सारे ऐसे साथी हैं जो बार बार कमेंट कर रहे थे कि सर रिपोर्टिंग ऑटोमेटिक होने वाली थी, नहीं हुई, आपने भी जानकारी दी थी। तो देखिए ये क्लियर करने के लिए मैं आपको ये जानकारी दे रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे देखिए हो सकता है कि शायद कोई यहाँ टेक्निकल प्रॉब्लम हो पोर्टल की, या फिर हो सकता है कि शायद डिपार्टमेंट की क्या मंशा हो, इस बारे में तो देखिए फिलहाल मैं भी आपको स्पष्ट जानकारी वो नहीं दे सकता हूँ। और इसके बारे में आपका क्या कहना है तो आप कमेंट करके है वो मुझे जरूर बताएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।